नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. Shaka Samvat 1946, Vikram Samvat 2081, आज चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि और दिन रविवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 14 अप्रैल सन 2024। आज यानी 14 अप्रैल को चैत्र नवरात्र का छठा दिन है और नवरात्रि के छठवें दिन मां कात्यायनी की पूजा की जाएगी। सबसे पहले आज के मुख्य समाचार। एनआईटी कुरुक्षेत्र जॉब्स अपडेट, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान कुरुक्षेत्र में आई विभिन्न पदों पर भर्ती, लास्ट डेट नजदीक। हरियाणा में स्कूली बच्चों को गणित के डर से मिलेगी मुक्ति, हर क्लासरूम में बनेंगे पजल कॉर्नर। हरियाणा में कांग्रेस के लोकसभा टिकटों पर घमासान, खड़गे सोनिया की मीटिंग में सिर्फ तीन सीटें ही फाइनल हुई, छह पर सहमति के लिए बनी कमेटी। हरियाणा में चौटाला परिवार के बीच जुबानी जंग शुरू, अब दुष्यंत ने चाचा अभय को दी ये चुनौती। जम्मू तवी उदयपुर के बीच चलेगी गरीब रथ, मैसूरू अजमेर स्पेशल ट्रेन का भी होगा संचालन, रेवाड़ी से होकर गुजरेंगी ये ट्रेनें। दिल्ली जयपुर हाईवे पर सफर करने वालों के लिए जरूरी खबर, इस चौक पर अब सात महीने तक सर्विस रोड पर चलेगा ट्रैफिक। चरखी दादरी में भारी बारिश, किसानों को नुकसान, अनाज मंडी में गेहूं सरसों की फसल भीगी, सड़कें भी पानी में डूबी, बड़ी परेशानी। कैथल में आप नेता अनुराग ढांडा का अटैक, बोले प्रदेश में दो लाख पद खाली पड़े हैं, लेकिन सरकार बच्चों को इजराइल भेज रही है। अंबाला में विजय संकल्प रैली में सीएम Nayab Saini ने बंतो कटारिया के लिए किया चुनाव प्रचार, तो कांग्रेस पर जमकर साधा निशाना। बीजेपी आज संकल्प पत्र जारी करेगी, पीएम मोदी मौजूद रहेंगे, मैनिफेस्टो में पार्टी उन्हीं वादों को शामिल करेगी जो पूरे किए जा सके। बॉर्नविटा जैसे प्रोडक्ट हेल्थ ड्रिंक नहीं, सरकार ने इन्हें ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर इस कैटेगरी से हटाने को कहा। सरकारी नौकरी अपडेट, पंचायती राज विभाग ने 6500 पदों पर निकाली भर्ती, कल से शुरू होंगे आवेदन, एग्जाम से होगा सिलेक्शन। और आईपीएल के सत्रहवें सीजन में शनिवार को राजस्थान रॉयल्स ने रोमांचक मुकाबला जीता। टीम ने मुल्लांपुर में होम टीम पंजाब किंग्स को तीन विकेट से हराया। और अब खबरें विस्तार से। मौसम विभाग ने जानकारी दी है कि शनिवार रात से पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने के साथ ही मौसम पूरी तरह से बदल जाएगा। ऐसे में पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने से 16 अप्रैल तक मौसम खराब रहने की सबसे अधिक संभावना जताई गई है। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि बारिश के साथ ओलावृष्टि होगी, जो कि किसानों के लिए चिंता का विषय है। इस दौरान हवा की गति भी तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रहेगी। कुछ स्थानों पर मध्यम से भारी बारिश की भी संभावना व्यक्त की गई है, जिससे दिन के तापमान में हल्की गिरावट लेकिन रात के तापमान में मामूली बढ़ोतरी की संभावना व्यक्त की जा रही है। मौसम विभाग ने पानीपत, भिवानी, चरखी दादरी में येलो अलर्ट जारी किया है। तो वहीं यमुनानगर, कुरुक्षेत्र, कैथल, करनाल, सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, जींद और पंचकुला, अंबाला, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, झज्जर, गुरुग्राम, मेवात, पलवल, फरीदाबाद, रोहतक, सोनीपत के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान कुरुक्षेत्र द्वारा असिस्टेंट प्रोफेसर ग्रेड एक व अन्य पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे गए हैं। जो भी इन पदों पर आवेदन भेजने के इच्छुक हैं वे आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से अपने आवेदन भेज सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने के बाद उम्मीदवारों को अपने आवेदन फॉर्म की हार्ड कॉपी भी जमा करवानी होगी। आवेदन करने की अंतिम तिथि 25 अप्रैल दो है। आवेदन फॉर्म की हार्ड कॉपी जमा करवाने की तिथि की बात करें तो 30 अप्रैल 2024 रहेगी। इन पदों पर आवेदन भेजने वाले उम्मीदवार M R, M plan, PhD व एम टेक या फिर एमएससी डिग्री धारक होने चाहिए। उम्मीदवारों को फीस का भुगतान ऑनलाइन माध्यम से करना होगा। न्यूनतम आयु अट्ठाईस वर्ष और अधिकतम आयु साठ वर्ष तय की गई है। इन पदों पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों को आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। ऑनलाइन आवेदन करने के बाद फॉर्म की हार्ड कॉपी भी जमा करवानी होगी। हरियाणा में चौटाला परिवार के बीच शुरू हुए सियासी बाण थमने का नाम नहीं ले रहे हैं। आईएनएलडी और जेजेपी दोनों पार्टियों के एक होने की चर्चाओं के बीच पूर्व डिप्टी सीएम Dushyant चौटाला ने एक बार फिर से अपने चाचा अभय सिंह चौटाला पर निशाना साधा है। उन्होंने अभय चौटाला को चुनौती देते हुए कहा कि अगर उनकी पार्टी में दम है तो सभी दस लोकसभा सीटों पर प्रत्याशी घोषित करें। इसके साथ ही अभय चौटाला को नॉन सीरियस पॉलिटिशियन करार दिया। वहीं परिवार के एक होने की पहल पर उन्होंने कहा कि परिवार के मुखिया चौधरी ओम प्रकाश चौटाला है, उनके लेवल पर ही यह पहल हो सकती है। इसके साथ ही उन्होंने खुलासा किया है कि जेजेपी और आईएनएलडी के एक होने पर कभी चर्चा ही नहीं हुई है। Dushyant चौटाला ने कहा कि अगर आईएनएलडी में दम है तो वह सभी 10 लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़कर दिखाए। उन्हें सिर्फ चुनाव में दो परसेंट वोट लेने की घबराहट है, क्योंकि ऐसा नहीं हुआ तो क्षेत्रीय दल का दर्जा और चश्मे का सिंबल गंवाना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि वो अब दिन दूर नहीं है जब अभय सिंह चौटाला अपनी पार्टी का विलय किसी दूसरी पार्टी के साथ कर ले। बता दें कि अजय चौटाला द्वारा आईएनएलडी और जेजेपी के एक होने के बयान पर अभय सिंह चौटाला ने खरी खरी सुनाई थी। उन्होंने कहा था कि ये लोग चौधरी देवीलाल की नीतियों पर चलने की बात करते थे, लेकिन बीजेपी के साथ सरकार में भागीदार बनकर इन्होंने प्रदेश में जमकर लूट मचाई, बड़े बड़े घोटाले कर इन्होंने हजारों करोड़ रुपए हड़प लिए। इनके प्रति लोगों के मन में जहर भर चुका है और ओम प्रकाश चौटाला भी स्पष्ट कह चुके हैं कि ये पार्टी के गद्दार हैं और गद्दारों के लिए आईएनएलडी में कोई जगह नहीं है। हरियाणा के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों के लिए बेहद ही अच्छी खबर सामने आई है। इन स्कूलों के हर क्लासरूम में जल्द ही एक पजल कॉर्नर तैयार किया जाएगा। यह पजल कॉर्नर अलग अलग विषय को पढ़ने व समझने में मदद करेगा। प्रदेश के सभी पहली से लेकर कक्षा बारहवीं के स्कूलों में यह कॉर्नर तैयार किए जाने हैं। अभी तक स्कूलों में बुक्स कॉर्नर ही क्लासरूम में नजर आते थे, लेकिन अब इसके साथ साथ पजल कॉर्नर भी दिखाई देगा। इस संबंध में शिक्षा विभाग ने सभी स्कूलों के लिए जारी आदेश में कहा है कि वह शैक्षणिक सत्र की शुरुआत से ही अलग अलग पजल कॉर्नर बच्चों के लिए तैयार करें। खासतौर पर एनसीईआरटी द्वारा जो हरबंश पजल तैयार की गई है उसको महत्व दी जाए। हरबंश का अर्थ है हर बंदा समझदार, यानी सब एक समान है। गणित सीखने का यह नया तरीका तैयार किया गया है। पजल बच्चों को गणित विषय के डर से मुक्ति दिलाने में मददगार साबित होंगे और साथ ही अन्य विषयों के पजल भी यहाँ पर छात्रों को पढ़ाने में सहायक होंगे। हरियाणा के महेंद्रगढ़ में जीएल पब्लिक स्कूल की बस दुर्घटना में छह बच्चों की मौत के मामले में बड़ा खुलासा हुआ है। जो बस हादसे का शिकार हुई थी, मार्च महीने में खामियां मिलने पर उस पर साढ़े पंद्रह हजार रूपए का जुर्माना लगाया गया था। हैरानी की बात तो यह है कि जुर्माना होने के बावजूद भी स्कूल मैनेजमेंट द्वारा बस के डॉक्यूमेंट्स पूरे नहीं कराए गए। इसके अलावा इस स्कूल की ग्यारह बसों का फिटनेस प्रमाण पत्र एक्सपायर हो चुका है। इनमें एक बस की फिटनेस जाँच दो हजार नौ तो वहीं दूसरी की दो हजार ग्यारह के बाद नहीं कराई गई। कई बसों की दो हजार से नहीं हुई है, यानी जिला प्रशासन व सरकार की आंखों में धूल झोंक कर स्कूल प्रशासन बिना फिटनेस कराई ही बच्चों की जिंदगी से खेल रहा था। अधिकतर बसों का इंश्योरेंस तक नहीं है। आपको यहाँ पर बता दें कि स्कूल बस दुर्घटना मामले में गिरफ्तार ड्राइवर धर्मेंद्र, प्रिंसिपल दीप्ति और स्कूल सचिव होशियार सिंह को कनीना कोर्ट में पेश कर पांच दिन का रिमांड लिया गया है, जबकि स्कूल चेयरमैन पुलिस गिरफ्त से अभी तक बाहर है। आरोपियों का केस लड़ने से सभी वकीलों ने मना कर दिया है। साथ ही दुर्घटना में घायल हुए बच्चों में से छह की हालत स्थिर बताई जा रही है। बारहवीं कक्षा की छात्रा सपना का ऑपरेशन किया गया है। छात्रा सपना की कमर की हड्डी में फ्रैक्चर आया है। इसके साथ ही उसके सिर पर भी गंभीर चोट लगी हुई है। गुरुवार को कनीना क्षेत्र के उनानी गांव में हुए हादसे में छह बच्चों की मौत हो गई थी, जबकि करीब पच्चीस बच्चे घायल हो गए। कांग्रेस के केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक शनिवार शाम चार बजे दिल्ली में शुरू हुई। इस बैठक में हरियाणा, पंजाब और हिमाचल प्रदेश के कांग्रेस नेताओं के अलावा सोनिया गांधी, कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे मौजूद रहे। हरियाणा की तरफ से बैठक में भाग लेने के लिए पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा, प्रदेश अध्यक्ष उदयभान कुमारी शैलजा और रणदीप सुरजेवाला शामिल हुए। हरियाणा कांग्रेस प्रभारी दीपक बाबरिया भी मीटिंग में मौजूद रहे। मीटिंग में हरियाणा कांग्रेस की ओर से दिए गए नौ सीटों के पैनल पर चर्चा की गई। हरियाणा कांग्रेस के रोहतक, सिरसा और अम्बाला सीट पर सहमति बन पाई, बाकी छह सीटों पर एक राय नहीं बन पाई है। इसको लेकर केंद्रीय नेतृत्व ने एक कमेटी का गठन किया गया है। हरियाणा कांग्रेस के टिकटों पर आज कमेटी की पहली बैठक होगी। इस मीटिंग में जिन सीटों पर पेंच फंसा हुआ है उन सीटों पर मंथन करेगी। इससे पहले पैनल में सिरसा लोकसभा सीट से कुमारी शैलजा, अंबाला से वरुण चौधरी, करनाल लोकसभा सीट से चाणक्य पंडित, सोनीपत से सतपाल ब्रह्मचारी, रोहतक से दीपेंद्र हुड्डा, भिवानी से श्रुति चौधरी, गुरुग्राम से राज बब्बर, वहीं फरीदाबाद से करण दलाल, हिसार से चौधरी ब्रजेंद्र सिंह का नाम शामिल थे। हरियाणा के चरखी दादरी में शनिवार दोपहर बाद तेज बारिश हुई। अनाज मंडी में खुले में रखी गई गेहूं और सरसों की फसल बारिश की भेंट चढ़ गई। बारिश में भीगने के कारण फसल के खराब होने से किसानों व आड़तियों दोनों को नुकसान उठाना पड़ेगा। चरखी दादरी अनाज मंडी में सरसों की बम्पर आवक हुई है। मंडी में आवक अधिक होने के कारण सरसों मंडी की सड़कों तक पहुंच गई। वहीं स्थानीय अनाज मंडी में गेहूं की भी आवक शुरू हो चुकी है। आवक अधिक व उठान धीमी गति से होने के कारण फसल रखने तक की जगह नहीं बची और आड़तियों व किसानों को परेशानी सामने आने पर स्थानीय मंडी में शुक्रवार व शनिवार दोनों दिन फसलों की खरीद का कार्य बंद करना पड़ा। इन दो दिनों के दौरान खरीदी गई फसल का उठान भी करवाया गया है। इसके बावजूद हजारों क्विंटल सरसों व गेहूं की अनाज मंडी परिसर में खुले में पड़ी हुई है, जो कि शनिवार को बारिश आने के कारण भीग गई है और खराब होने का अंदेशा है। आड़तियों ने अपना पल्ला झाड़ते हुए कहा है कि समय पर उठान नहीं होने के कारण अनाज बारिश की भेंट चढ़ा है। करीब एक घंटे तक हुई इस बारिश से चरखी दादरी शहर के bus stand road, court road, Loharu road सहित विभिन्न कॉलोनियों में जल भराव हो गया है। हरियाणा के कैथल में आम आदमी पार्टी के वरिष्ठ प्रदेश उपाध्यक्ष अनुराग ढांडा ने शनिवार को कार्यकर्ताओं की बैठक की। इस बैठक के बाद पत्रकार वार्ता में अनुराग ढांडा ने भाजपा सरकार पर हमला बोला। ढांडा ने कहा कि भाजपा सरकार निरंतर कहती रहती है कि हम हरियाणा में युवाओं को रोजगार नहीं दे सकते। दो लाख सरकारी नौकरियां यहाँ खाली पड़ी हैं, लेकिन फिर भी युवाओं को इजराइल भेजा जा रहा है। उन्होंने कहा कि आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरीवाल ने भी लगातार हर मंच से इस सवाल को उठाया है कि इजराइल में इस वक्त युद्ध चल रहा है, हरियाणा के युवाओं को युद्ध में न झोंका जाए। उन्होंने कहा कि एक अप्रैल को पाँच सौ युवाओं का जत्था इजराइल के लिए रवाना हुआ। वहीं भारत सरकार ने 12 अप्रैल को ट्रेवल एडवाइजरी जारी कर भारतीय नागरिकों को इजराइल न जाने को कहा। वहां कभी भी ईरान और इजराइल के बीच युद्ध भड़क सकता है। हरियाणा सरकार ने जानबूझकर 530 युवाओं को युद्ध में झोंक दिया है। क्या मुख्यमंत्री Nayab Saini या फिर पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर इन युवाओं की जिम्मेदारी लेंगे? ये दिखाता है कि हरियाणा के युवा भाजपा में कोई भविष्य नहीं देखते हैं। आपातकालीन स्थिति में युवाओं के लिए कोई भी संवेदनशीलता सरकार की तरफ से नहीं दिखाई गई है। उन्होंने कहा कि मैं हरियाणा के युवाओं को आगाह कर देना चाहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी के झांसे में न आए। हरियाणा में रेल यात्रियों के लिए एक और अच्छी खबर सामने आ रही है। गर्मियों के सीजन में अतिरिक्त यात्री भार को देखते हुए भारतीय रेलवे द्वारा स्पेशल ट्रेनों की संख्या में इजाफा किया गया है, जिसका फायदा सूबे के लोगों को भी मिलेगा। ट्रेन नंबर जीरो छियालीस छप्पन जम्मू तवी उदयपुर सिटी गरीब रथ साप्ताहिक स्पेशल ट्रेन 25 अप्रैल से लेकर 27 जून तक जम्मू तवी से रवाना होकर उदयपुर सिटी पहुंचेगी। इसी प्रकार ट्रेन नंबर जीरो छियालीस पचपन उदयपुर सिटी जम्मू तवी गरीब रथ साप्ताहिक स्पेशल ट्रेन छब्बीस अप्रैल से अट्ठाईस जून तक उदयपुर सिटी से रवाना होकर जम्मू तवी पहुंचेगी। बीच रास्ते में ये train Pathankot cantt, Jalandhar cantt, Ludhiana, Dhuri, Jakhal, Hisar, Bhiwani, Rewari, Alwar, Bandikui, Jaipur, Kishangarh, Ajmer, Nasirabad, Vijaynagar, Bhilwara, Mandal, Chanderiya, Mavli व राणा प्रताप नगर स्टेशनों पर दोनों दिशाओं में ठहराव करती हुई जाएगी। वहीं ट्रेन नंबर जीरो बासठ इक्यासी मैसूरू अजमेर साप्ताहिक स्पेशल ट्रेन तेरह अप्रैल से अठारह मई तक मैसूरू से रवाना होकर अजमेर पहुंचेगी। इसी प्रकार ट्रेन नंबर जीरो बासठ बयासी अजमेर मैसूरू साप्ताहिक स्पेशल ट्रेन सोलह अप्रैल से इक्कीस मई तक अजमेर से रवाना होकर मैसूरू पहुंचेगी। दिल्ली जयपुर हाईवे यानी एन एच अड़तालीस पर सफर करने वाले यात्रियों के लिए एक जरूरी खबर सामने आ रही है। इस हाईवे पर मुख्य ट्रैफिक जंक्शन बिलासपुर में करीब सात महीने तक वाहनों का आवागमन सर्विस रोड पर रहेगा। यहाँ फ्लाईओवर निर्माण कार्य को लेकर दोनों मेन कैरिजवे बंद कर उनका ट्रैफिक सर्विस रोड पर डाइवर्ट कर दिया गया है। पहले जयपुर की ओर से जाने वाले कैरिजवे को बंद कर उसका ट्रैफिक डाइवर्ट किया गया था, लेकिन शुक्रवार से जयपुर से गुरुग्राम दिल्ली की ओर जाने वाले मेन कैरिजवे पर भी वाहनों की आवाजाही पर रोक लगा दी गई है। बता दें कि एन एच अड़तालीस पर बिलासपुर चौक से रोजाना अस्सी हजार के करीब वाहनों का आवागमन रहता है। यह जंक्शन राजस्थान, यूपी, पंजाब और देश के अन्य बड़े शहरों मसलन अजमेर, मुंबई, पुणे, नासिक, अहमदाबाद, सूरत, वडोदरा आदि से जोड़ने का कार्य करता है। ऐसे में यह ट्रैफिक दिक्कतों के चलते दिल्ली जयपुर हाईवे के नवीनीकरण के तहत फ्लाईओवर का निर्माण किया जा रहा है। यहाँ फ्लाईओवर की कुल लंबाई छह सौ पचास मीटर रहेगी। इसका डिजाइन इस तरह से तैयार किया गया है कि चारों ओर से आने वाले ट्रैफिक बिना किसी रुकावट के अपने गंतव्य स्थान की ओर आगे बढ़ जाएंगे। गुरुग्राम सहित प्रदेश के सभी दस सीटों पर मजबूत प्रत्याशियों के चयन पर कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व को कड़ी मशक्कत करनी पड़ रही है। इसी बीच गुरुग्राम से पूर्व प्रत्याशी कैप्टन अजय सिंह यादव के स्थान पर राज बब्बर को टिकट मिलने की चर्चाएं प्रारंभ हो गई हैं। अगर इस सीट पर राज बब्बर को मैदान में उतारा जाता है तो भाजपा प्रत्याशी राव इंद्रजीत सिंह के लिए जीत की राह आसान हो सकती है। राज बब्बर के बाहरी होने का मुद्दा तो उन्हें नुकसान पहुंचा ही सकता है, साथ ही कांग्रेस में भी भीतरघात की आशंका काफी हद तक बढ़ सकती है। इस सीट पर कांग्रेस प्रत्याशियों के प्रदर्शन को देखा जाए तो राव इंद्रजीत सिंह के बाद कैप्टन अजय सिंह यादव हार के बावजूद सबसे मजबूत प्रत्याशी के रूप में सामने आ चुके हैं। गत लोकसभा चुनाव में कैप्टन अजय सिंह यादव ने सीधे मुकाबले में हार के बावजूद चार लाख पिचानवे हजार वोट लेकर सबसे सफल पराजित प्रत्याशी के रूप में खुद को खड़ा किया था। अगर कांग्रेस इस सीट पर राज बब्बर को मैदान में उतारती है तो राज बब्बर की जीत को दक्षिण हरियाणा की राजनीति में बहुत बड़े फेरबदल से जोड़ा जाएगा। वहीं हार की सूरत में अगले लोकसभा चुनाव के लिए कैप्टन का दावा इस सीट पर इस बार से ज्यादा मजबूत हो जाएगा। हरियाणा के मुख्य निर्वाचन अधिकारी अनुराग अग्रवाल ने कहा है कि लोकतंत्र की सबसे अहम कड़ी मतदाता है, इसलिए अभी भी यदि किसी नागरिक का वोटर कार्ड नहीं बना है तो वह तुरंत अपना वोटर कार्ड बनवाए ताकि चुनाव में अपनी भागीदारी सुनिश्चित कर सके। नागरिक 26 अप्रैल तक अपना वोट बनवा सकते हैं। पात्र व्यक्ति संबंधित बीएलओ, निर्वाचन पंजीयन अधिकारी, सहायक निर्वाचन पंजीयन अधिकारी के पास फॉर्म नंबर छह भरकर वोट बनवा सकते हैं। यह फॉर्म मुख्य निर्वाचन अधिकारी कार्यालय की website W W W dot C E O Haryana dot G O V dot in पर भी उपलब्ध है, जो कि डाउनलोड किए जा सकते हैं। अनुराग अग्रवाल ने कहा है कि लोकतंत्र के पर्व में हर मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग कर अपना योगदान अवश्य करें। इसके लिए प्रत्येक मतदाता यह अवश्य सुनिश्चित कर लें कि उनका नाम मतदाता सूची में दर्ज हो। जिस मतदाता का नाम मतदाता सूची में है, केवल वही मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग कर सकता है। भाजपा लोकसभा चुनाव 2024 के लिए आज यानी रविवार 14 अप्रैल को संकल्प पत्र जारी करेगी। दिल्ली स्थित भाजपा हेडक्वार्टर में चुनावी मैनिफेस्टो जारी करने के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा, गृह मंत्री अमित शाह और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी मौजूद रहेंगे। प्रधानमंत्री मोदी ने चुनावी मैनिफेस्टो के लिए 25 जनवरी 2024 को जनता से सुझाव मांगे थे। पार्टी को अब तक 15 लाख से ज्यादा सुझाव मिले। पार्टी सूत्रों के मुताबिक बात करें तो भाजपा के घोषणा पत्र का विषय सांस्कृतिक राष्ट्रवाद के साथ साथ मोदी की गारंटी विकसित भारत दो पर फोकस रहेगा। पार्टी संकल्प पत्र में केवल उन्हीं वादों को शामिल करेगी जो पूरे किए जा सके। घोषणा पत्र विकास, समृद्ध भारत, महिलाओं, युवाओं, गरीबों और किसानों पर केंद्रित होने वाला है। पंचायती राज विभाग ने 6500 पदों पर भर्ती की घोषणा की है। इसके अंतर्गत लेखपाल सहायक आईटी के पदों पर भर्ती की जाएगी। एप्लीकेशन फॉर्म की प्रोसेस 15 अप्रैल यानी कल से प्रारंभ होने जा रही है। इन पदों में 4270 पद पुरुष उम्मीदवार तो वहीं 2300 पद महिला उम्मीदवारों के लिए आरक्षित कर दिए गए हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो मान्यता प्राप्त संस्थान से बीकॉम या एमकॉम या फिर सीए इंटर पास होना जरूरी है। जिन लोगों ने सीए इंटर पास किया हो उन्हें वरीयता दी जाएगी। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो लिखित परीक्षा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल टेस्ट के आधार पर इस भर्ती में उम्मीदवारों का चयन किया जाएगा। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए आपका अपना हरियाणा का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार। इसी आशा के साथ आपका दिन शुभ रहे।